अगर आप चैनल पे नहीं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मुबाइल के डिस्प्ले के बारे में जिसमें 6.58 इंचिस के एक IPS LCD डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मुबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो इस मुबाइल में गोरिला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी अगर बात करें इस मुबाइल के वेट की तो यह मुबाइल आपको 200 ग्राम के साथ काफी लाइट वेट भी देखने को मिलेगा ओवराल देखा जाते हो इस मुबाइल के डिस्प्ले लुक और डिजाइन वाइस काफी क्लास ही आपको देखने को मिलेगी और in-hand feel experience भी आपको काफी अच्छा इस मुबाइल का देखने को मिल जाएगा आप चलते हैं इस मुबाइल के अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस मुबाइल के operating system, chipset और GPU के बारे में इस मुबाइल में N.11 operating system आपको देखने को मिलेगा जिससे के आपको इस मुबाइल के performance एक दम smooth देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मुबाइल के GPU की तो इस मुबाइल में Mali J57 MC2 GPU आपको देखने को मिलेगा जिससे के आपको gaming graphics में कोई भी issue देखने को नहीं मिलेगा और gaming के वक्त आपको काफी कम heating issue भी इस मुबाइल में देखने को मिलेगा overall देखा जाए तो इस मुबाइल का platform आपको काफी जबरदस्त देखने को मिलेगा आप बात करते हैं इस मुबाइल के main camera की जिसमें 50 और 2 megapixel का dual camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 1080p में decent quality की photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 5 megapixel का एक front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality भी 1080p होगी overall देखा जाते हो इस mobile का camera segment भी काफी decent आपको देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 128GB में होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो ये mobile आपको 4GB और 6GB के variant में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में एक अच्छी quality का loudspeaker आपको देखने को मिलेगा और 3.5mm jack भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको Xiaomi के हर mobile की तरह side mounted देखने को मिलेगा इसी के साथ आपको इस mobile में proximity, eslometer और compass जैसे सारे sensor देखने को मिल जाएंगे अब बात करते हैं इस mobile के battery के बारे में जिसमें 5000 mh के बड़ी LiPo battery आपको देखने को मिलेगी और charging के बात करें तो इस mobile में 18 watt की fast charging भी होगी अगर बात करें इस mobile का कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 TAPC USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port का feature भी इस mobile में होगा अगर बात करें NFC की तो इस mobile में NFC का feature आपको देखने को नहीं मिलेगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको silver, grey और blue color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 13,990 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 23 July को release हो जाएगा overall देखा जातो Xiaomi के इस mobile में आपको काफी कम price में काफी अच्छे feature देखने को मिल जाएंगे अगर आपका budget 14,000 के आसपास है तो आप ये mobile ले सकते हैं अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के rating की तो इस mobile के सारे feature को देखते हुए इस mobile के stone rating होगी 7 out of 10 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा feature आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में